Good morning students, welcome to English for class. Friends, English for class में आप सबका स्वागत है। Friends, नो कि आज हम लोग जो टॉपिक पढ़ने चल रहे हैं उसका नाम है रिमूव टू। ओके फ्रेंड्स, ये टॉपिक आज जो मैं शुरू किया हूँ, खासकर 12th board जो आप फरवरी में एग्जाम देने जा रहे हैं उसके ध्यान, उसको ध्यान में रखते हुए आज हम टॉपिक शुरू कर रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, लेकिन एक बात ध्यान रखना, अगर रिमूव टू आपको कोई दिक्कत होती है, परेशानी होती है, आप किसी competition की तैयारी करते हैं, तो आज मैं तीन तरह के सेंटेंसेज को लिखने वाला हूं और विदाउट रूल्स को, विदाउट रूल्स मतलब बिना रूल के ही हम आपको बताने वाले हैं। सपोज डेट मान लीजिए कि एक यहाँ सेंटेंस है, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे कि he is too honest, H O N E S T, he is too honest to, he is too honest to take, T A K, take a B R I B E, he is too honest to take a, he is too honest to T A K, take a B R I B, bribe. Suppose that यह एक, एक तरह का सेंटेंस है, वह इतना ईमानदार है कि घूस नहीं ले सकता है, एक ये सेंटेंस है। दूसरा सेंटेंस आता है he is too honest, H O N E S T, he is too honest. एक दूसरा सेंटेंस इस तरह से भी आता है। एंड थर्ड सेंटेंस जो आता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लिखेंगे he is too honest, H O N E S T, he is too honest for N O double F I C E R. अब देखिए remove to three kinds of sentences है, इस तरह से आप बना लें। पहला रिमूव टू कहता है कि सब्जेक्ट है जुड़ी भव रहेगा, यहाँ इज की जगह वाज भी हो सकता है, यहाँ इज की जगह वाज भी हो सकता है, और यहाँ इज की जगह वाज भी हो सकता है। ओके, तो पहला जो रिमूव टू होता है वह subject is R M to adjective रहेगा या एडवर्ब रहेगा, टू रहेगा, इन्फिनिटिव रहेगा, मतलब टू इन्फिनिटिव रहेगा, उसके बाद से कुछ और रहेगा, है ना। टू टेक अ ब्राइब जो है घूस लेना, यह क्या है, इन्फिनिटिव है। तो इस तरह का सेंटेंस आता है, उसको रिमूव टू में कैसे करते हैं। अब यहाँ एक सेंटेंस आ गया ही is to honest. अब इसमें क्या है ना कि टू प्लस वर्ब वन नहीं रहेगा, तो इसको आप कैसे बनाएंगे। नेक्स्ट सेंटेंस लिखा हुआ है he is too honest for an officer, तो यहाँ फॉर के बाद से नाउन और प्रोनाउन, पहले में टू प्लस वर्ब वन आता था, ये विदाउट टू का आ गया और ये फॉर आ गया। तो सबसे पहले हम इसको चेंज करके आपको दिखाते हैं। सबसे पहले इसको, अगर इस तरह का सेंटेंस आता है तो how to change into remove to. Okay, तो सबसे पहले आप क्या करते हैं कि ही लिख देते हैं, ही लिखते हैं ना, और इज के इज लिखते हैं, और इस टू को हटाकर हम सो का यूज करते हैं। ओके, तो he is so, और ऑनेस्ट लिखेंगे H O N E S T, he is so honest. Okay, वह बहुत ईमानदार है, वह उतना ईमानदार है। अब यहाँ इस टू को हटाते हैं, इस टू को क्या करते हैं, हटाते हैं, तो हम डैट का यूज करते हैं। तब लिखेंगे he is so honest that. अब डैट के बाद से टेक अ ब्राइब नहीं लिखेंगे, उसके बाद हम सेंटेंस को पकड़ेंगे। तो सेंटेंस, सॉरी, सेंटेंस में सब्जेक्ट को पकड़ेंगे। क्या पकड़ेंगे? सेंटेंस में सब्जेक्ट को पकड़ेंगे। तो यहाँ सेंटेंस में सब्जेक्ट ही है तो ही लिखेंगे। एक बात आपको और ख्याल रखना है, अगर यहाँ इज रहेगा तो कैनॉट का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? कैनॉट, है ना, ही कैनॉट। और उसके बाद से जो वर्ड्स है, जो वर्ब है उसको लिखते हैं, तो लिख देंगे take a bribe, B R I B E. ध्यान, ध्यान दे रहे हैं ना। तब देखिए अगर इस तरह का सेंटेंस आता है, he is too honest to take a bribe, वह इतना ऑनेस्ट है कि घूस नहीं ले सकता है, तो आप बना देंगे ही इज सो, उसके बाद से ऑनेस्ट, और इस टू को हटाकर डैट लिख दी, उसके बाद सब्जेक्ट लिखते हैं, तो ही लिखेंगे या कैनॉट हमेशा याद रखेंगे, जब भी यहाँ टू प्लस वर्ब वन आएगा तो कैनॉट लिखेंगे ही के बाद से, और उसके बाद से टेक अ ब्राइब। एक बात और आपको ध्यान रखना है कि अगर यहाँ वाज हो जाता तो यहाँ कैन के जगह, कैनॉट के जगह पर C O U L D could not लिख देते। क्या लिख देते फ्रेंड्स? Could not. तब आप लिखते that he could not take a bribe. समझ में आ रहा है ना? तो चलिए इस तरह के एक सेंटेंस हो गया। अब दूसरा सेंटेंस मान लीजिए यह सेंटेंस है, तो आप इसको मिटाते हैं, इसको हम मिटा देते हैं, ठीक है ना, उसके बाद हम दूसरा बता देंगे। अब चलिए जैसे ये तो कैन not और could not हो गया, ओके। लेकिन अगर दूसरा सेंटेंस आता आता है, दूसरा सेंटेंस अगर आ जाता है इस तरह से, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, अब दो नंबर बनाएंगे, सबसे पहले ही लिखते हैं और इज लिखते हैं, ही इज लिखते हैं और टू को हटा देते हैं। इसमें सिर्फ अगर ऑनेस्ट रहेगा तो क्या करते हैं, टू को हटा देते हैं और इस ऑनेस्ट को हम कंपैरेटिव लिखते हैं, ऑनेस्ट को कंपैरेटिव में चेंज करते हैं तो मोर ऑनेस्ट लिखेंगे, M O R E more honest, H O N E S T more honest हो गया, तो ही इज मोर ऑनेस्ट। अब जाहिर सी बात है कंपैरेटिव के बाद से then का यूज होता है, तो हम क्या लिखेंगे, then लिखेंगे। Then लिख दिए फ्रेंड्स, then लिख दिए। उसके बाद हमको फिर क्या चाहिए, सब्जेक्ट चाहिए, तो लिखेंगे सब्जेक्ट। उसके बाद से क्या चाहिए, सब्जेक्ट ही है तो ही लिखेंगे, और ही के बाद से शुड बी का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे, शुड बी, तो S H O U L D, S H O U L D, और उसके बाद से बी लिख देंगे, फुल स्टॉप दे देंगे। ध्यान देना है, जब भी अगर एडजेक्टिव एडवर्ब तक ही रह जाता है तो उसके बाद कंपैरेटिव करते हैं, इस टू को हटाकर कंपैरेटिव में और एडजेक्टिव कर देते हैं, then करते हैं, उसके बाद सब्जेक्ट वैसे ही लेते हैं और उसके बाद से शुड भी अपने तरफ से लेते हैं। आप चाहें तो then के बाद से यहाँ इट इज प्रॉपर लिख सकते हैं, P R O P E R. आप चाहें तो शुड भी ना लिखकर इट इज प्रॉपर लिख सकते हैं, ओके। अब देखिए दूसरी बात आपको क्या ध्यान देना है, दूसरी बात आपको ध्यान देना है कि अगर यहाँ वाज रहेगा ना तो शुड हैव बीन हो जाता है। क्या हो जाता है फ्रेंड्स, यहाँ आपका क्या हो जाता है, should have been, S H O U L D, should और have been, should have been हो जाता, समझ गए। और यहाँ हो जाता है इट वाज प्रॉपर, क्या हो जाता है, इट वाज प्रॉपर। तो आप बात को समझ रहे हैं ना। तो अगर इस तरह का अगर रिमूव टू आता है तो आप उसको डैट के बाद से कैनॉट लिखेंगे और उसके बाद से वर्ब वन लिखेंगे। लेकिन अगर इस तरह के आता है तो डैन लिखेंगे, कंपैरेटिव बनाएंगे, शुड बी लिखेंगे। ओके, और देखिए अब इसको कैसे बनाएंगे, है ना। अब जो है इस, अगर नाउन आ जाता है, अगर नाउन आता है तो आप उसको कैसे चेंज करेंगे रिमूव टू में, यह देखना बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है ना। अब मान के चलिए कि अब इस तरह का सेंटेंस आएगा, अब टू प्लस वर्ब वन नहीं आएगा, अब यहाँ आएगा फॉर आएगा, नाउन या प्रोनाउन आएगा। जैसे अगर यहाँ से लिखेंगे तो सबसे पहले ही लिखेंगे, क्या लिखेंगे फ्रेंड्स, ही लिखेंगे, ही का इज लिखेंगे और फिर टू के जगह पर सो का यूज करेंगे। अब सो किस किस में यूज कर रहे हैं, जब इसमें टू प्लस वर्ब वन रहेगा उसमें सो का यूज करेंगे, और फॉर नाउन या प्रोनाउन रहेगा तो सो का यूज करेंगे। और दूसरी बात कि जब सो यूज कर दिए, जब कंपैरेटिव नहीं किए तो ऑनेस्ट लिखेंगे, तो H O N E S T honest लिखेंगे। ओके, अब इसके बाद हम किसका प्रयोग करेंगे, डैट का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे, डैट का। इस फॉर के जगह पर डैट का प्रयोग करेंगे। उसके बाद हम लिखेंगे सब्जेक्ट। क्या लिखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ से सब्जेक्ट उठाकर यहाँ लिख देंगे सब्जेक्ट। और इसके बाद से हम जो यहाँ कैनॉट लिखते थे और वर्ब लिखते थे, लेकिन अब हम यहाँ लिखेंगे कैनॉट, क्या लिखेंगे, कैनॉट बी, कैनॉट बी, या जो बच गया उसको हम लिख देंगे an officer, O double F I C E R. इसका मतलब हुआ कि वह इतना ईमानदार है कि ऑफिसर नहीं बन सकता है। तो आप समझ गए ना। तो आप इस चीज़ को बहुत अच्छा से ध्यान में रख लीजिए। हाँ, एक बात बताना चाहूँगा, अगर आप इसको रूल के माध्यम से पढ़ना चाहते हैं, अकॉर्डिंग टू रूल पढ़ना चाहते हैं, तो मैंने फेसबुक पेज पर भी अपना लिंक दिया हुआ, आप देख लीजिए ऊपर, या आप मेरे यूट्यूब पर भी देख रहे हैं तो उसका भी मैंने लिंक दे दिया हुआ है, आप जाकर उसको रूल वाइज पढ़ लेंगे। फिलहाल मैं आपको क्या किया, ओवरऑल मैं आपको रिवीजन करा। चलिए एक दो दूसरा एग्जाम्पल हम आपके सामने लिख देते हैं जो आपको अच्छा से समझ में आ जाएगा। आप समझ गए, ऑनेस्ट लिखेंगे, कैनॉट भी लिखेंगे। कैनॉट भी किस में लिखेंगे, कैनॉट भी उसमें लिखेंगे जब फॉर और एट क्या बोलते हैं, नाउन या प्रोनाउन आता है। और कैनॉट के बाद से वर्ब किस में लिखेंगे, जिसमें वर्ब आता है। और कॉम्परेटिव किस में लिखेंगे, जिसमें इसमें आता है, माने इसके बाद ना नाउन रहता है और ना ही वर्ब रहता है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए अब दूसरा एग्जाम्पल हम आपको बता देते हैं बहुत जल्दी, और बताइए आपको यह class, यह कंसेप्ट आपको कैसा लगा, ठीक है। अगर आपको दिक्कत हो रही है तो आप रूल के अनुसार अकॉर्डिंग टू रूल पढ़ लीजिए। देखिए मेरे फेसबुक पेज पे भी दिए हुए हैं, और दूसरी बात है कि अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब पर भी दिए हुए हैं, व्हाट्सएप पर भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, ट्विटर और आप मेरे इंस्टाग्राम पर भी जाकर हमको Follow कर सकते हैं। ओके, तो चलिए एक सेंटेंस मैं लिख देता हूँ, जैसे she is too weak to walk. मान लीजिए एक सेंटेंस है she is too weak, W E A K, she is too weak to walk, है ना। मान लीजिए एक सेंटेंस है she is too weak to walk, तो आप इसको कैसे रिमूव टू में चेंज करेंगे, सबसे पहले सी लिखिएगा और इज को इज लिखिएगा, इस टू को हटाइएगा तो सो लिखिएगा, लिखिएगा ना, और इसके बाद क्या लिख दीजिएगा, डब्ल्यू ई ए के, वीक लिखिएगा ना, W E A K weak लिख दीजिएगा। और इस टू को हटाइएगा तो डैट का यूज कीजिएगा, तो डैट आधे लिख दी डैट। और उसके बाद से आपको मैंने बताया ना कि सब्जेक्ट का यूज करेंगे तो सब्जेक्ट लिख देंगे, सब्जेक्ट। और उसके बाद से कैन not लिखेंगे, क्या लिखेंगे, कैन not. और उसके बाद से जो वाक है तो वाक लिख देंगे, डब्ल्यू एल के cannot, W A L K walk. अब, अब इस तरह का सेंटेंस हो गया, she is so weak that she can not walk, वह इतनी कमजोर है कि टहल नहीं सकती है, चल नहीं सकती है। तो जब भी टू प्लस वर्ब वन आएगा तो डैट लिखेंगे, कैन not लिखेंगे। जब यहाँ वाज रहता तो could not हो जाता। ये सेंटेंस नंबर आपका फर्स्ट है। अब दूसरा टाइप का क्या हो सकता है, जैसे इस तरह का सेंटेंस आ गया, she is too, she is too weak, she is too weak. अब मान लीजिए इतना ही रहेगा, टू प्लस वर्ब वन नहीं रहेगा, तो सबसे पहले आपको क्या करना है बाबू, इसका रिमूव टू चेक चेंज करने के लिए सी लिखेंगे और उसके बाद से इज लिखते हैं। क्या लिखते हैं, इज लिखते हैं। और आपको मैंने बताया इस टू को हटा देते हैं, अब सो का यूज नहीं करेंगे। अब इसका वीक का कॉम्परेटिव में चेंज करते हैं, तो वीक का वीकर हो जाएगा W E A K E R, weaker. आप किसमें मोर लगाते हैं, किसमें ईयर लगाते हैं, अगर आपको इस चीज़ को पढ़ना है तो मैंने ऑलरेडी आपको बहुत बढ़िया से कम से कम दस ठो class इस पे चले हैं डिग्री का, positive degree, comparative degree, superlative degree क्या होता है, लैटिन एडजेक्टिव क्या होता है, सबका मैंने class दिया हुआ है प्लेलिस्ट में, आप जाकर वहाँ देख सकते हैं कि डिग्री का बहुत इंपॉर्टेंट class चला हुआ। ओके, तो सी is weaker, weaker हो गया ना, तो जब वीकर हो गया, कंपैरेटिव हो गया, तो then का यूज तो करेंगे ही करेंगे, तो हम then लिखते हैं। और उसके बाद मैंने बताया था कि सब्जेक्ट लिखते हैं, तो सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट सी है, सी है ना, और उसके बाद शुड भी लिखेंगे, ध्यान रखना है, सिर्फ एडजेक्टिव रहेगा तो should be, S H O U L D, should be लिख देंगे। आप शुड बी को नहीं लिखना चाहते हैं तो यहाँ क्या लिख सकते हैं, it is proper, P R O P E R. समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो इस तरह से बना सकते हैं ना। अब चलिए तीसरा एक सेंटेंस आ गया, मान लीजिए तीसरा एक सेंटेंस आ गया, इसी तरह से लिखेंगे she is too, she is too weak, क्या लिख, क्या लिखेंगे friend, she is too weak for, for an wrestler. क्या लिखेंगे, W R E S T L E R. देखिए कितना इंपॉर्टेंट है रेसलर, एन रेसलर। अब देखिए she is too weak for an wrestler, तो रेसलर जानते हैं, wrestler W R E S T L E R, wrestler का मतलब होता है पहलवान, माने वह इतनी कमजोर है कि पहलवान नहीं बन सकते। लेडी पहलवान को आप जानते हैं। तो आप देखिए यहाँ नाउन आ गया, यहाँ फॉर आ गया, यहाँ नहीं आता था, तो यहाँ वर्ब आता था। तो सबसे पहले आपको मैंने बता दिया है कि इसको चेंज करने के लिए सी लिखते हैं और उसके बाद से इज लिखते हैं और फिर हम सो का यूज करते हैं। अब सो किस में यूज करते हैं किसमें नहीं करते आप बहुत अच्छा से समझ लीजिए। और उसके बाद से वीक लिखते हैं, वीक लिखती है तो सी is so weak, और उसके बाद से डैट लिखते हैं। क्या लिखते हैं फ्रेंड्स, डैट लिखते हैं। उसके बाद से हमको सब्जेक्ट चाहिए, तो सब्जेक्ट यहाँ है तो सब्जेक्ट हम लिख देते हैं सब्जेक्ट। और इसमें जो शुड भी लिखते हैं सब्जेक्ट के बाद, इसमें कैनॉट भी लिख, इसमें कैनॉट लिखते हैं, वर्ब लिखते हैं, तो इसमें आपको कैनॉट बी लिखना है। क्या लिखना है, कैनॉट बी लिखना है। आ कैनॉट बी के बाद से बी माने होता है होना, और जो बच गया एन रेसलर, तो आप लिख लीजिए an wrestler, W R E S T L E R, wrestler लिख सकते हैं। तो आप बताइए कि can not be and wrestler noun के लिए, उसके बाद से शुड बी सिर्फ एडजेक्टिव के लिए, और कैनॉट के बाद से वर्ब वन लिखेंगे कैनॉट वॉक माने टहल नहीं सकती है। तो इस तरह से आपका रिमूव टू बहुत अच्छा से समझ में आ गया होगा। ओके, लेकिन आप इसको रूल के अनुसार देखना चाहते हैं तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप देख लीजिए, इसको बहुत ज़्यादा रूल बताया है, इस पर इस सब का रूल बताया है क्या होता है। चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you for watching this class friends. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।